तो दोस्तों ये देखो भाई यार सिंचन पहली बार हमारा गोल्डन मस्टैंग साफ कर रहा है। मतलब कि गाइस यार आज सूरज कहाँ से निकला मुझे समझ नहीं आ रहा। सिंचन तू मेरी गाड़ी को सफाई कर रहा है? अरे फ्रैंक मैं भूल गया क्या, ये गाड़ी मैंने जीती है। अरे लेकिन सिंचन ये मस्टैंग तो मेरी थी ना। गाइस यार मानता हूँ कि यार सिंचन ने ये गोल्डन मस्टैंग जीती थी। अगर आप लोगों को नहीं पता कैसे जीती थी, एक काम करो हमारे चैनल में जाओ और इससे पहले वाला वीडियो देखो, तब आपको पता चल जाएगा। ओके तो गाइस यार ये देखो, ये रही हमारी गोल्डन मस्टैंग। सिंचन मुझे गोल्डन मस्टैंग चलाना है। अरे मुझे भी बैठना है, बट जाएंगे कहाँ? और यार मुझे ये भी नहीं समझ में आ रहा क्योंकि गाइस यार हम लोग ना भाई बहुत ज्यादा ही इससे गेड़ी मार चुके हैं, मतलब कि लॉस सेंटोस में बहुत ही घूमे हैं, अब समझ ही नहीं आ रहा कि जाएंगे कहाँ पे। इसलिए यार सिंचन तो मेरी गाड़ी को मस्त तरीके से सफाई कर रहा है। ये देखो भाई यार मुझे बहुत ही अच्छा लगता है जब मेरी गाड़ी को कोई सफाई करता है, साफ करता है। ओके एक सेकंड, ये किसका कॉल आ रहा है? अरे यार ये तो अवेंजर्स लोग की तरफ से है। अरे अवेंजर्स क्या हो गया, क्या तुम्हें भी पता चल गया कि मेरे पास यहाँ पे गोल्डन मस्टैंग आ चुकी है? फ्रैंकलिन वहां पे गोल्डन फोल्डन ये सब चीज छोड़ो, जल्दी से आ जाओ, अवेंजर्स हाउस में बहुत बड़ी दिक्कत हो चुकी है। अरे आयरन मैन हो क्या गया है? यहाँ पे ice god versus rainbow god के बीच में लड़ाई हो चुकी है, तुम जल्दी से आओ तो वरना बहुत बड़ा तूफान आ जाएगा। एक सेकेंड, अच्छा अच्छा रुको रुको मैं अभी जल्दी से आता हूँ। सिंचन सफाई करना छोड़ दे मेरी गाड़ी को, जल्दी अंदर आके बैठ। अरे फ्रैंकलिन आप कहाँ जा रहे हैं? अभी तो बोले कि जाएंगे नहीं। अरे सिंचन भाई हम लोग को जल्दी जल्दी अवेंजर्स हाउस जाना है। पता है वहां पे ice god वर्सेस यहाँ पे RAINBOW god के बीचों बीच लड़ाई हो चुका है। हमें जल्दी जाकर के वो लोग दोनों के बीच के जो लड़ाई है उसको सॉल्व करना पड़ेगा, तो वरना पता है ना सिंचन क्या हो जाएगा। लॉस सेंटोस में तो सुनामी आ जाएगी, बाढ़ आ जाएगी और भाई साहब पता नहीं क्या क्या हो जाएगा। अरे वाह चलिए फ्रैंकलिन भाई मुझे भी जाके देखना है कैसे लड़ाई हो रही है। अरे सिंचन वहां पे लड़ाई हो रही है, वहां पे जाकर के कुछ उल्टा सीधा मत बोल देना। वहां पे हम लोग लड़ाई शांत कराने के लिए लेके जा रहे हैं। गाइस जब भी मैं सिंचन को लेके जाता हूँ लड़ाई में, सिंचन उल्टा और ही लड़ाई को बढ़ावा दे करके और लड़ाई बढ़ा देता है। ये पता नहीं यार ये सिंचन ना कब सुधरेगा। बट गाइस हमें जल्दी जल्दी लेके जाना है और भाई वहां पे जाके देखना है। सच बता रहा हूँ गाइस यार ये गोल्डन मस्टैंग को चलाने में क्या ही मजा आ रहा है। आ गया मजा, ठोक दिए ना। अरे यार ये मैंने गलती से ठोक दिया, अब क्या है बताओ, मेरे प्यारी गोल्डन मस्टैंग में स्क्रैचेस लग गए, अब मैं क्या बताऊं। अब छोड़ो बाद में मैं ठीक करा लूंगा। आप लोग एक सीक्रेट बात बताओ, ये जब से मेरी गोल्डन मस्टैंग बनी ना, इसमें गाइस यार स्क्रैचेस बहुत ही कम लग रहे हैं, क्योंकि आपको पता है गोल्ड कितना मजबूत होता है। उसी तरीके से मेरा यहाँ पे गोल्डन मस्टैंग भी बहुत ही मजबूत है, यहाँ पे स्क्रैचेस बहुत ही कम लगते हैं। देखा, अरे यार भाई अभी ठुकते ठुकते बचा। मान गए फ्रैंकलिन भाई आपकी ड्राइविंग तो बहुत ही कमाल की है। अरे यार मेरी ड्राइविंग के बारे में कुछ ना बोल। गाइस आप लोग मेरी ड्राइविंग के बारे में कुछ ना बोलिए, मैं यहाँ पे यहाँ पे ड्राइविंग सीख रहा हूँ अभी, ठीक है। चलो गाइस अब जल्दी से मुझे अवेंजर्स हाउस जाना है, चलो चलो जल्दी चलो। सिंचन वो देख वहां पे गाइस यार दोनों ही लड़ रहे हैं। ये देखो एक जगह RAINBOW god और दूसरी तरफ है भाई यार यहाँ पे ice god. हमें जल्दी जल्दी अंदर जाना पड़ेगा। अरे सब लोग हट जाओ यार, हम लोग को जल्दी जल्दी वो लड़ाई को सॉल्व कराना ही पड़ेगा, तो वरना तो गाइस यार बहुत बड़ा कांड हो जाएगा। चलो दरवाजा जल्दी से खुल जाओ। अवेंजर्स चिंता मत करो, हम लोग सब लोग आ रहे हैं ये लड़ाई को सॉल्व करने के लिए। चलो गाइस यार जल्दी से चलो, तो वरना बहुत बड़ी दिक्कत हो जाएगी।
बट गाइजर मुझे समझ नहीं आ रहा ये लड़ाई चल किस बात की रही होगी। अरे क्या पता फ्रैंकलिन भैया, कोई वजह थोड़ी ना चाहिए। अरे और नहीं तो क्या वजह तो चाहिए ना। ओके गाइस यार फाइनली हम लोग आ चुके हैं। अरे यार आयरन मैन क्या हो गया यार, इतना अर्जेंटली कॉल करके मुझे बुलाया। भाई यहाँ पे चल क्या रहा है, ये लोग दोनों के बीच में लड़ाई किस बात की चल रही है? अरे वो सब छोड़िए फ्रैंकलिन भाई, ये देखिए ये कितनी कमाल की मुक्के वाली गाड़ी है, वाह मजा आ गया देख के। ए, देखा सारे के सारे लोगों को मेरी गाड़ी मुक्के वाली गाड़ी पसंद आती है। RAINBOW GOD तुम्हारी गाड़ी किसी को पसंद नहीं आती, बाकी यहाँ से तुम्हारी गाड़ी एकदम टट्टी है। तुम्हें तमीज नहीं है बात करने की, तुम कैसे बात कर रहे हो मुझसे? मैं तुमसे सौ साल बड़ा हूँ समझे, और मेरी गाड़ी तुमसे ज्यादा बेहतर है। लगता है तुम्हें तमीज नहीं है, मुझे तुम्हें तमीज सिखानी पड़ेगी। मैं एक फूक मारूंगा ना तुम्हारी गाड़ी हवा में उड़ जाएगी समझे। ए, मैं हल्का सा रो दूंगा ना तो यहाँ पे बारिश हो जाएगी, तो तुम्हारी गाड़ी बारिश में बह जाएगी। तुम्हें बस रोना ही आता है ice god समझे। ए, तुम मेरे सुपर पावर का मजाक उड़ा रहे हो, मैं तुम्हें छोड़ूंगा नहीं। अच्छा अच्छा देख लेंगे देख लेंगे, जो करना है करो, और से भी मेरी गाड़ी नंबर वन है समझे। नहीं मेरी गाड़ी नंबर वन है। फ्रैंकलिन समझ नहीं आ रहा ये लोग को कैसे शांत कराएं। सुबह से ये लोग दोनों मेरी गाड़ी नंबर वन है मेरी गाड़ी नंबर वन है कर रहे हैं। अब तुम ही बताओ हम लोग क्या करें, हम लोग के पास कोई ऑप्शन भी नहीं है। इसीलिए हम लोग ने सोचा कि चलो फ्रैंकलिन को कॉल करते हैं, वही ये प्रॉब्लम का सोल्यूशन निकालेगा। फ्रैंकलिन तुम ही बताओ किसकी गाड़ी है नंबर वन? अगर नंबर वन की बात है ना तो मेरी गाड़ी नंबर वन है, देखो गोल्डन मस्टैंग। फ्रैंकलिन मजाक मत करो, यहाँ पे हम लोग कितने परेशान है तुम्हें पता है? जल्दी से बताओ ये गॉड में से किसकी गाड़ी नंबर वन है? अच्छा भाई अच्छा बता रहा हो बता रहा हो, गुस्सा क्यों कर रहे हो? ओके तो गाइस यार यहाँ पे जैसे कि देख पा रहे हो एक तरफ है गाइस यार ये गाड़ी जिसमें यार बड़े बड़े टायर भाई मुक्के और भाई साहब क्या ही मस्त गाड़ी बनी हुई है। चलो अच्छी बात तो है, लेकिन गाइस यार ये गाड़ी में खासियत क्या है समझ तो आ नहीं रहा है। आप लोगों को समझ आ रहा है क्या? एक काम करता हूँ बैठ के देखता हूँ तभी तो पता चलेगा। चलो बैठता हूँ इसके अंदर। एक सेकंड गाइस यार ये देखो इसकी तो कलर चेंज हो रही है। अरे यार ये ना RAINBOW GOD की गाड़ी है, इसीलिए गाइस यार इसकी यार कलर चेंज हो रही है। ओके गाइस यार यहाँ पे एक बटन है, चलो इसे दबाता हूँ। इससे क्या होता है जरा देखो तो। एक सेकेंड, ये गाड़ी ट्रांसफॉर्म हो गई। एक सेकेंड, ये गाड़ी तो बस उड़ने में लगी है। अरे वाह गाइस यार ये देखो ये गाड़ी तो अब उड़ने वाली गाड़ी बन चुकी है। वाह भाई वाह, ये RAINBOW GOD की भी गाड़ी बहुत ही कमाल की है। देखो तो गाइस यार अपने आप कलर चेंज हो रही है। एंड गाइस यार ये देखो ट्रांसफॉर्म हो गई, मतलब गाइस यार ये जमीन में भी चल सकती है और गाइस यार आसमान में भी चल सकती है। देखो तो क्या ही मस्त तरीके से ट्रांसफॉर्म हो चुकी है। सिंचन तूने देखा? अरे हाँ फ्रैंकलिन भाई ये गाड़ी तो कमाल की है। अरे हाँ यार ये गाड़ी सच में कमाल की है। अब सिंचन हम लोग ऐसे कैसे बोल दे कि किसकी गाड़ी ज्यादा बेहतर है? अब बताओ यहाँ पे क्या करें? अरे फ्रैंकलिन भाई चलिए ना कॉम्पिटिशन करते हैं। अरे हाँ गाइजर सही जवाब दिया सिंचान ने, अच्छा आइडिया सिंचान। चलो एक काम करते गाइजर अब ना यार यहाँ पे कंपटीशन करते हैं। एक तरफ होगा गाइजर ice god की गाड़ी और दूसरी तरफ होगा RAINBOW GOD की गाड़ी। एंड गाइजर यहाँ पे तीन कंपटीशन होने वाले हैं। सबसे पहला कंपटीशन यहाँ पे होने वाला है जंप चैलेंज। मतलब गाइजर हम लोग ना लॉस सैंटोस में सबसे बड़ी वाली बिल्डिंग से ना ये दोनों गाड़ी को नीचे जंप करेंगे और देखते हैं किसकी गाड़ी में ज्यादा डैमेज आता है, ठीक है। एंड गाइजर दूसरा चैलेंज होगा यहाँ पे स्पीड चैलेंज, जहां पे गाइजर हम लोग देखेंगे किसकी गाड़ी ज्यादा स्पीड भागती है। एंड गाइजर तीसरा यहाँ पे चैलेंज होने वाला है भाई यार जंप रैम चैलेंज, इसमें गाइजर हम लोग रैम से जंप करेंगे और देखते हैं किसकी गाड़ी ज्यादा दूर तक जाती है। और यार ये तीनों चैलेंज में से जो ज्यादा चैलेंज स्कोर करता है, मतलब कि जो ज्यादा चैलेंज जीतता है उसकी गाड़ी नंबर वन कहलाई जाएगी, ठीक है। तो गाइज आप लोग वेट क्यों कर रहे हो, जल्दी से फोन उठाओ एंड गाइजर कमेंट सेक्शन में जाओ और अपना टीम का नाम जल्दी से लिख दो। आप किसके टीम की तरफ से हैं, ice god की तरफ से या फिर यार RAINBOW GOD की तरफ से? जल्दी से कमेंट सेक्शन में लिख दो, हम लोग इंतजार कर रहे हैं। सिंचन तू किसके तरफ से है? अरे मैं तो जीतने वाले पार्टी की तरफ से हूँ। ये सिंचन की बात मत मानना गाइजर, आप लोग जल्दी जाओ कमेंट करो। अब हम लोग चलते हैं जल्दी जल्दी सबसे पहले चैलेंज की तरफ, जहां पे गाइजर हम लोग ये दोनों गाड़ी को भाई जंप कराने वाले हैं, मतलब कि नीचे फेंकने वाले हैं सबसे बड़ी वाली बिल्डिंग में। चलो जल्दी से चलते हैं, लेट्स गो। चलो तो गाइजर हम लोग आ चुके हैं लॉस एंजल्स के सबसे ऊंची वाली बिल्डिंग में। मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ, ये देखो सबसे ऊंची वाली बिल्डिंग है। यहाँ पे गाइजर सबसे ऊंची वाली बिल्डिंग में दोनों गाड़ी रखी गई है, एक ice god की गाड़ी और दूसरी तरफ है गाइजर यहाँ पे RAINBOW GOD की गाड़ी। एंड गाइजर दोनों गाड़ी हम लोग यहाँ से जंप करने वाले हैं। एंड गाइजर ये देखेंगे किसकी गाड़ी ज्यादा डैमेज होती है नीचे गिरने के बाद, क्योंकि देख रहे हो ना यार नीचे यार बहुत ही गहराई है, क्योंकि हम लोग बहुत ऊंचाई में खड़े हैं। अरे फ्रैंकलिन भाई ये तो बहुत ही ऊंची जगह है, मैं तो चलते चलते थक ही गया। अब देखो यार गाड़ी को नीचे लेके जाते हैं तो देखते हैं गाइजर कितनी जल्दी गाड़ी नीचे जाती है। सबसे पहले किसकी गाड़ी लेके जाएं? सबसे पहले गाइजर ice god की गाड़ी को लेके जाते हैं। क्यों सिंचन? अरे हाँ इसकी गाड़ी मजबूत दिख रही है। ओके तो गाइस यार ice god की गाड़ी सबसे पहले जाएगी। चलो यार ice god की गाड़ी के अंदर बैठते हैं एंड गाइस यार नीचे जंप कराते हैं, देखते हैं गाइस यार ये जंप में क्या होता है। ओके गाइस यार ये देखो भाई गाड़ी जंप कर चुकी है एंड गाइस यार ये तो नीचे जा रही है। ओके ओके ये तो भाई यार वही भयानक तरीके से नीचे जा रही है। अब गाइजर देखते हैं इसमें कितना डैमेज आता है। मुझे तो लगता है अच्छा खासा डैमेज आने वाला है। एंड गाइजर आया है, इसमें तो गाइजर बहुत डैमेज आया है, ये देखो। गाइस यार एक सेकेंड भाई गाड़ी चालू नहीं हो रही। ओ नो गाइजर ये क्या, पीछे तो गाइजर आग लग चुका है। मुझे लग ही रहा था गाइजर गाड़ी में कोई प्रॉब्लम आएगी। ओ नो पीछे तो देखो, पीछे गाइजर गाड़ी में आग लग चुका है। इस गाड़ी का इंजन पीछे था एंड गाइजर पीछे यार यहाँ पे पूरे तरीके से आग लग चुका है। मुझे यहाँ पे ऊपर चढ़ना पड़ेगा। ये देखो गाइजर यहाँ पे आग लग चुका है, मुझे यहाँ पे सब चीजों को ठीक करना पड़ेगा। आग बुझ जा बुझ जा बुझ जा भाई, इंजन में तो भाई बहुत भयानक तरीके से आग लग चुका है। ओ नो गाइजर ये तो आग बढ़ती चला जा रहा है। चलो गाइजर इसे जल्दी से बुझाते हैं एंड गाइजर इसे ठीक करते हैं। मुझे जहां तक लगता है ये गाड़ी फेल ही होने वाली है, क्योंकि देख रहे हो गाइजर इसमें तो भाई भयानक तरीके से आग लग चुकी है। मुझे उम्मीद नहीं था कि गाड़ी में आग लग जाएगी। फाइनली गाइजर आग बुझ चुकी है एंड गाइस देख रहे हो सिर्फ धुआं धुआं निकल रहा है। अब चलो गाइजर अब टाइम आ चुका है RAINBOW GOD की गाड़ी को चेक करने का। अब गाइजर समय आ चुका है RAINBOW GOD की गाड़ी चलाने का। चलो इसमें जल्दी से बैठते हैं। सिंचन देखना मुझे इस पे बहुत भरोसा है। देखते गाइजर ये क्या होता है, ये रेनबो की तरह ना कलर चेंज करती है। अरे फ्रैंकली भी आप चलिए इसे जंप कराइए। ओके तो गाइजर चलो इसे जंप कराते हैं। देखते गाइजर इसे जंप करने पर होता है क्या। लेट्स गो, इसे यहाँ पे जंप कराते हैं।
एक सेकंड गाइस यार ये क्या, ये तो गाइस ट्रांसफॉर्म होकर के भाई तैरते हुए नीचे जा रही है। मुझे नहीं लगता कि भाई इसे कोई चोट ही पहुंचने वाला है। ये देखो भाई कितने आराम तरीके से नीचे जा रही है, इसे तो कोई फर्क भी नहीं पड़ रहा। ये देखो दोस्तों कुछ भी दिक्कत नहीं है इसे, भाई देख रहे हो, क्योंकि गाइजर ये ट्रांसफॉर्म होकर उड़ने वाले मोड में जो आ चुकी है गाड़ी, इसीलिए गाइजर इसे यार कोई भी दिक्कत नहीं हो रहा। देखो तो ये भाई आराम से नीचे उतर गई बिना कोई चोट लगे, जहां तक मुझे लगता है गाइस इसे तो गाइजर यहाँ पे कोई चोट भी नहीं लगा है एंड ये आराम से नीचे उतर गई है। ये तो बहुत कमाल की गाड़ी है। यहाँ पे गाइजर पहला पॉइंट यहाँ पे साफ जाता है RAINBOW GOD को, क्योंकि उसकी गाड़ी को बिना कोई चोट लगे आराम से लैंड हो चुकी है। तो गाइजर यहाँ पे साफ विनर है RAINBOW GOD. पहला राउंड RAINBOW GOD आराम से जीत चुका है। अब गाइजर चलते हैं दूसरे राउंड की तरफ, जहां पे गाइजर स्पीड टेस्ट करने वाले। देखते गाइजर किसकी गाड़ी ज्यादा तेज भागती है। लेट्स गो यार सिंचन, दूसरे राउंड की तरफ चलते हैं। तो गाइजर अब हम लोग आ चुके हैं दूसरे राउंड की तरफ, जहां पे गाइजर अब हम लोग यहाँ पे चेक करने वाले टॉप स्पीड। तो एक तरफ है गाइजर ice god की गाड़ी और दूसरी तरफ है RAINBOW GOD की गाड़ी। ओके तो यहाँ पे सबसे पहले हम लोग ना यहाँ पे स्टार्ट करने वाले RAINBOW GOD की गाड़ी से। अरे हाँ फ्रैंकली अब मुझे पक्का है कि ना RAINBOW GOD ही जीतेगा। अभी फैसला नहीं हो सकता सिंचन, अभी तो अभी दो राउंड बचे हैं। तो चलो तो गाइजर एक काम करते हैं, जल्दी से RAINBOW GOD की गाड़ी में बैठते हैं एंड गाइजर इसकी स्पीड टेस्ट करते हैं। क्या पता इसकी स्पीड सेट बहुत ज्यादा हो या फिर कम भी हो सकती है, लेकिन यार मुझे लगता है कम तो नहीं होगी क्योंकि ये गाड़ी बहुत ही फ्यूचरिस्टिक है। लेट्स गो गाइजर चालू करते हैं, देखते हैं गाइजर इसकी गाड़ी की स्पीड कितनी आती है। एक सेकेंड, ये तो जमीन में चल रही है, बट गाइज यार ये क्या, ये तो ट्रांसफॉर्म हो चुकी है एंड गाइजर इसकी स्पीड तो बढ़ते चली जा रही है। ये क्या गाइजर, ये देखो इसकी स्पीड तो भाई 250, भाई इतनी ज्यादा आ गई थी। ये देखो ये अब भाई ट्रांसफॉर्म होने के बाद इसकी स्पीड तो 250 किलोमीटर पर आवर थी, बहुत ज्यादा स्पीड है। चलो एक और बार ट्राई करते हैं, देखते हैं क्या होता है। वन टू एंड थ्री, देखते गाइजर इसकी स्पीड अब कितनी जाती है। ये देखो गाइस यार इसकी स्पीड तो सच में 250 किलोमीटर तक जा रही है, 250 किलोमीटर पर आवर। ये देखो ओके गाइस इसकी स्पीड तो बहुत खतरनाक है सिंचन। अरे क्या फ्रैंकलिन मुझे ही ठोक दिया। अरे यार सिंचन गलती से ठोक गया, क्या करूं यार, क्योंकि भाई ये गाड़ी इतनी कमाल की है इसलिए अब कुछ कर भी तो नहीं सकते हैं। ओके तो यार ये देखो फाइनली इसकी गाड़ी तो कमाल की है, 250 किलोमीटर पर आवर की टॉप स्पीड इसने अचीव की है। अब गाइस समय आ चुका है भाई ice god की गाड़ी का टॉप स्पीड चेक करने का। देखते गाइस इसकी गाड़ी कितना टॉप स्पीड चेक करती है। मुझे जहां तक लगता है शायद ये कर भी सकती है और नहीं भी कर सकती। अब देखते हैं, one two three let's go. Okay इसकी गाड़ी की टॉप स्पीड भी अच्छी होने वाली जहां तक मुझे लगता है। 120, ओके 125, 130। अब लगता है गाइस ये गाड़ी ज्यादा नहीं जा पाएगी, 150 बहुत मुश्किल से जाएगी। ओके 145 तक चली गई, मुझे यकीन नहीं हो रहा। 145 बस गाइस यार 146, 145 तक ही ये जा पाई है। और गाइस यार दूसरी तरफ RAINBOW GOD की गाड़ी तो 250 तक टच भी कर चुकी थी। सिंचन देख रहा है वो गाड़ी कितनी फ्यूचरिस्टिक और कितनी फास्ट थी। ये तो गाइस यार साफ साफ हार चुका है। अरे हाँ फ्रैंकलिन भैया ये तो गाड़ी हार चुकी है। अरे हाँ ना सिंचन, ये देखो ये 150, 150 बहुत ही मुश्किल से टच किया, फिर टच ही नहीं किया है। 148, 147 इसी टाइप की स्पीड है। तो भाई साहब दूसरे चैलेंज में भी विनर है हमारा RAINBOW GOD और यहाँ पे ice god बेचारा हार चुका है।
लेकिन गाइजर अभी भी हम लोग यहाँ पे कंपटीशन एंड नहीं करेंगे, हम लोग यहाँ पे एंड तक जाएंगे। अब गाइजर यहाँ पे आ चुका है जंप चैलेंज। अब चलो एक काम करते हैं, फिर से रैंप जंप चैलेंज करते हैं और देखते हैं उसमें कौन सी गाड़ी जीती है। लेट्स गो। ओके तो गाइजर अब हम लोग आ चुके हैं आखिरी चैलेंज की तरफ। यहाँ पे गाइजर जंप चैलेंज होने वाला है। ये देखो यहाँ पे गाइजर गाड़ी यहाँ से आएगी एंड गाइज यहाँ से यार ये देखो गाड़ी नीचे जाएगी एंड देखते देखते भाई नीचे जाने के बाद यहाँ से जंप करेगी। उसके बाद देखते हैं गाड़ी कहाँ पे लैंड करती है। और गाइजर जिसकी गाड़ी ज्यादा दूर तक लैंड करेगी, उतरेगी, जमीन में ज्यादा टच करेगी, तो गाइजर उसी को ज्यादा पॉइंट मिलेगा और वो जीतेगा। ओके, और यहाँ पे देखो अवेंजर्स और सिंचन सब लोग आए हैं यहाँ पे चीयरिंग करने के लिए। तो आप लोग भी किसके टीम में हैं जल्दी से कमेंट करके बता देना, ice god या फिर rainbow god. ओके चलो अभी काम करते हैं, ice god की गाड़ी को चालू करते हैं और देखते हैं ये कहां तक जाती है। One two three let's go, इसे जल्दी से ऑन करते हैं एंड गाइजर इसे लेके चलते हैं जंप चैलेंज में। लेट्स गो गाइजर, इसे अब जंप कराते हैं, देखते हैं ये कहां तक नीचे लैंड करती है। ओके गाइजर ये देखो, ये तो बहुत भयानक तरीके से जंप करने वाली है। ये देखो बहुत ही दो सौ की स्पीड में है। देखते गाइजर ये कहां तक जंप करती है। ओके गाइजर ये क्या, यहाँ पे गाइजर इसका ना भाई ओपनिंग ही गलत हो गया, जंप ही गलत हो गया, ज्यादा दूर तक ये जंप नहीं कर पाई है। ओ नो, ये तो बहुत गलत हो चुका है। अब चलो एक काम करते हैं, यहाँ पे RAINBOW GOD की गाड़ी को जंप कराते हैं। अब समय आ चुका है RAINBOW GOD की गाड़ी को जंप कराने का। चलो गाइजर इसे अब जंप कराते हैं, देखते हैं ये कैसा परफॉर्म करती है। सब लोग गाइजर RAINBOW GOD की गाड़ी के लिए ना बहुत एक्साइटेड हैं, मैं भी एक्साइटेड हूँ। चलो अब देखते हैं ये कैसा परफॉर्म करती है। लेट्स गो गाइजर, ये तो निकल पड़ी है। अब भाई साहब पता नहीं क्या होने वाला है, चलो देखते हैं। भाई ये क्या, ये भी यार मस्त तरीके से जंप करने वाली है क्या? ये देखो एक सेकंड गाइजर, ये क्या, ये तो गाइजर ट्रांसफॉर्म हो चुकी है एंड गाइजर ये तो हवा में उड़ते चले जा रही है। ये तो बहुत दूर लैंड की है। ये देखो कहां वो गाड़ी वहां पे पीछे तरफ, और ये गाइजर यहाँ पे भाई साफ साफ नजर आ रहा है कि गाइजर यहाँ पे RAINBOW GOD की गाड़ी जीत चुकी है एंड यार यहाँ पे ice god की गाड़ी हार चुकी है, साफ साफ नजर आ रहा है। तो गाइजर अब यहाँ पे चैलेंज हो चुका है कंप्लीट एंड रिजल्ट आप लोगों के सामने है। विनर है गाइजर RAINBOW GOD एंड यार यहाँ पे RAINBOW GOD की गाड़ी जीत गई है, ice god की गाड़ी यहाँ पे हार चुकी है। अरे फ्रैंकली मजा बहुत ही आया ये गॉड वाले चैलेंज में। और हाँ यार मजा बहुत ही आया। अगर आप चाहते हैं गाइजर और भी गॉड की गाड़ियों के साथ हम लोग चैलेंज करें तो नीचे कमेंट करके जरूर से बताना। अभी तो गाइजर यहाँ पे विनर है RAINBOW GOD. आपको क्या लगता है गाइजर आप जो टीम में थे वो टीम जीती है कि नहीं जीती, मुझे कमेंट करके बताओ कि आप पहले से RAINBOW GOD के टीम में थे या नहीं, नीचे कमेंट करके मुझे जरूर से बताना। अगर आप चाहते हैं इसी तरीके से एपिसोड और भी आए चैनल में, वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब करना एंड गाइजर अपने दोस्तों के साथ ये वाला वीडियो शेयर कर देना। ओके तो गाइजर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care and good bye दोस्तों।